देश की अर्थव्यवस्था की रफ्तार को लेकर सवाल खड़े होते रहे हैं, तो चलिए आंकड़ों के खेल को समझने की कोशिश करते हैं, ये आंकड़े क्या कहते हैं। बात करते हैं नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस यानी कि एनएसओ की। एनएसओ ने जीडीपी की नई तस्वीर पेश की है। इस बार के आंकड़े देखिए। जीडीपी ग्रोथ चौथी तिमाही में गिरकर 4.1% रही। फाइनेंशियल ईयर 2022 में जीडीपी ग्रोथ 8.7% रही। 2020 से 2021 में जीडीपी कोरोना महामारी के कारण नेगेटिव रही। आरबीआई ने जीडीपी ग्रोथ दर का अनुमान 9.5% लगाया था और चौथी तिमाही ग्रोथ का अनुमान 6.1% लगाया था, लेकिन जीडीपी ग्रोथ उतनी नहीं रही। इसके कई कारण हैं। दरअसल जो ग्रोथ दिखी है उसमें बड़ा हाथ इस बात का है कि वित्त वर्ष 2020 से 21 में जीडीपी ग्रोथ कोरोना महामारी के कारण नेगेटिव रही, यानी वित्त वर्ष 2022 में जो ग्रोथ हुई थी वो उसे निचले स्तर के मुकाबले ही दिख रही है। रोजगार के ज्यादा मौके बनाने वाले सेक्टर्स में अब भी सुस्ती है। ऐसी ही सुस्ती इन्वेस्टमेंट के मामले में भी दिख रही है और जब तक ये दोनों सेक्टर मजबूत नहीं होंगे तब तक हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 5000 अरब डॉलर की अर्थव्यवस्था का सपना कभी पूरा नहीं हो पाएगा, क्योंकि हकीकत यही है कि रिकवरी की जमीन अभी भी बहुत कमजोर है। लेकिन ये बात सही है कि अकेले भारत का ऐसा हाल नहीं है। दुनिया भर में इन्फ्लेशन और राजनीतिक तनाव बढ़ने के साथ रिकवरी की रफ्तार खड़ी है। चीन में लॉकडाउन का असर भी दुनिया की ग्रोथ पर पड़ा है। लेकिन जानकारों के मुताबिक विकास दर में सुस्ती का मुख्य कारण महंगाई यानी कि इन्फ्लेशन है। महंगाई बढ़ने से निवेश पर भी असर पड़ रहा है। महंगाई को न सिर्फ भारत के एक्सपर्ट मुख्य कारण नहीं मान रहे, बल्कि मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विस, जिसने गुरुवार को जारी अपनी रिपोर्ट में भारत की जीडीपी ग्रोथ अनुमान को घटाकर 8.8% कर दिया था। इससे पहले इसके 9.1% रहने का अनुमान जताया था। एजेंसी ने इस कटौती के लिए देश में बढ़ती महंगाई को जिम्मेदार ठहरा दिया है। यहां तक कि अमेरिका समेत दुनिया भर के देशों ने इसे दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ती इकोनॉमी करार दिया। लेकिन देश में बढ़ती महंगाई इस सुधार में रोड़ा बनती नजर आ रही है। अगर इसी तरह महंगाई भारत और भारत की जीडीपी ग्रोथ में बाधा बनती रही तो भारत को इसका नुकसान भी झेलना पड़ सकता है।